हेलो दोस्तों, welcome to Great Scholars Academy. मैं हूं Sunny Jain और मैं welcome करता हूं आपका Accounts की फर्स्ट वीडियो में। स्टूडेंट्स ने कहा था सर Accounts में भी कोई कुछ प्रॉब्लम्स आ रही हैं और उसकी भी आप वीडियोस बनाइए और अपलोड करिए। तो चलिए इस बार मैं आपकी Accounts की सीरीज़ भी साथ साथ शुरू करता हूँ ताकि आपको कोई दिक्कत ना आए। फर्स्ट टर्म या आप जो भी आपकी यूटी टेस्ट या यूनिट टेस्ट होने वाले हैं तो उनके अंदर आप भी अच्छे से स्कोर कर पाएँ। तो कहीं ना कहीं फर्स्ट चैप्टर शुरू करने से पहले, कोई भी प्रैक्टिकल एक्सपोजर Accounts का लेने से पहले कुछ टर्म्स आपको समझ में आना बहुत ज़रूरी है। तो इसलिए मैं सबसे पहले फर्स्ट वीडियो इंट्रोडक्शन की बना रहा हूँ कि जिसके अंदर हम बेसिक वर्ड्स को समझेंगे कि कौन-कौन से वर्ड्स आपके जाके आगे यूज़ होने वाले हैं अकाउंटिंग इक्वेशन में, उसके बाद आपके जर्नल में, लेजर में कौन-कौन सी चीज़ें यूज़ होने वाली है। हर वो कंसेप्ट जो ज़रूरी है वो मैं आपको इसके अंदर शेयर करूँगा। तो कहीं ना कहीं जुड़े रहिए कंसेप्ट को समझने के लिए, क्योंकि कंसेप्ट ही है जो आपको आगे लेकर जाएगा। रट्टा मारोगे फेल होगे, कहीं भी पास नहीं होगे, कंसेप्ट हमेशा आगे लेकर जाएगा। तो शुरू करते हैं कुछ बेसिक कंसेप्ट से जो हम अपने Accounts में यूज़ करने वाले हैं। तो कहीं ना कहीं आपके पास जो सबसे पहला वर्ड आना शुरू हो जाता है that is called business transaction. Transaction का मतलब आप कहीं भी समझ सकते हो लेन देन। ओके, बिजनेस ट्रांजैक्शन का मतलब बिजनेस में होने वाली लेन देन। तो बिजनेस में जो हम लेन देन करते हैं that is called economic activity. Economic activity का मतलब क्या, अगर आपने बिजनेस में पढ़ा हो तो कहीं ना कहीं economic एक्टिविटी का मतलब होता है जो चीज़ें, जो एक्टिविटीज़ हम पैसा कमाने के लिए करते हैं। तो कहीं ना कहीं वो एक्टिविटीज़ जो हम पैसा कमाने के लिए करते हैं that is economic activity. तो जो बिजनेस में हम पैसा कमाने के लिए लेन देन करते हैं that is called business transaction. तो कहीं ना कहीं ये आपकी फाइनेंशियल पोजीशन को चेंज करेगा, Assets को, Liabilities और capital को चेंज करेगा। अगर हम वर्ड यूज़ करें तो यहाँ पर आपने सबसे पहले यूज़ करा है फाइनेंशियल पोजीशन। फाइनेंशियल पोजीशन का मतलब होता है कहीं ना कहीं आपके आर्थिक हालात। आर्थिक हालात का मतलब यानी कि आपने अपने बिजनेस में कितने पैसे लगाए थे और आज कितने पैसे हैं। और इसके बाद आप वर्ड यूज़ कर रहे हो कहीं ना कहीं Assets, Liabilities. तो Assets का मतलब है आपके पास संपत्ति, आपकी प्रॉपर्टी जो भी आपने बिजनेस में लगा रखी है। सपोज मुझे एक नट एंड बोल्ट का, अ, सपोज बिजनेस खोलना है तो कहीं ना कहीं मुझे क्या चाहिए, मशीनें चाहिए, लैंड चाहिए, बिल्डिंग चाहिए, उसके बाद कहीं ना कहीं रॉ मटेरियल चाहिए, कैश चाहिए, बैंक में पैसा चाहिए। ये सब मेरी क्या है, Assets. Liabilities बोले तो मतलब अपनी भाषा में कहीं ना कहीं यहाँ पर उधारी या कहीं आपने बाहर से कोई पैसा उधार पर उठा रखा है, दैट इज़ कॉल्ड Liabilities. तो जो भी पैसा कंपनी ने बाहर वालों को देना है दैट इज़ कॉल्ड Liabilities. इसके बाद आपके पास इवेंट, नया नाम आ जाता है। इवेंट कुछ नहीं है, जो भी आपने ऊपर ट्रांजैक्शन से लेन देन करी थी उससे आपके पास जो पैसा या Profit या लॉस होगा दैट इज कॉल्ड इवेंट. तो जो भी आपका इवेंट है वो कहीं ना कहीं आपकी ट्रांजैक्शन का रिजल्ट है। तीसरा आपके पास आ जाता है अकाउंट। अकाउंट कुछ नहीं है, हर बंदे का अलग-अलग अकाउंट, एक जैसे नेचर की ट्रांजैक्शंस को एक जगह पर लिख देना, दैट इज अकाउंट। जैसे मैं बैंक में अकाउंट खुलवाने जाता हूँ, मेरा अकाउंट मेरे नाम से खुलेगा, आपका अकाउंट आपके नाम से खुलेगा। तो कहीं ना कहीं अकाउंट क्या हुआ, एक जैसे नेचर की चीज़ें एक जगह पर रख देना, मेरे से रिलेटेड चीज़ें मेरे अकाउंट में रखना, आपसे रिलेटेड चीज़ें आपके अकाउंट में रखना, यही है आपका अकाउंट। तो डेफिनेशन भी कुछ ऐसी ही है, like nature are recorded subtracted at one place, these are called accounts. Capital, capital कहीं ना कहीं वो पैसा जो मालिक बिजनेस के अंदर इन्वेस्ट करता है, मालिक जब बिजनेस में जो पूंजी लगाता है उसे हम कहते हैं capital. तो amount invested by the proprietor, proprietor बोले तो ओनर, मालिक जो है वो जो बिजनेस में पैसा इन्वेस्ट कर रहा है दैट इज कॉल्ड capital. ड्राइंग्स, ड्राइंग्स का मतलब अब भाई मैं मालिक हूँ, घर खर्चा तो कहीं ना कहीं बिजनेस से ही लूँगा ना। अब बिजनेस में काम कर रहा हूँ तो अपने पर्सनल खर्चे कहाँ से पूरे करूँगा, बिजनेस से पूरे करूँगा ना। तो जब मैं कैश विड्रॉ करता हूँ पर्सनल यूज़ के लिए, अगर मेरा सामान मैं निकाल कर ले जाता हूँ बिजनेस में पर्सनल यूज़ के लिए, तब वो आपका बन जाता है ड्राइंग्स। तो एनी कैश और value of goods withdrawn by the owner for a personal use और private payments made out of business. तो कहीं ना कहीं अगर मैं कोई सामान निकाल लेता हूँ, कैश निकाल लेता हूँ पर्सनल यूज़ के लिए, या बिजनेस से कोई मैं पर्सनल घर के बिल पे कर देता हूँ, घर के खर्चे पे कर देता हूँ, तब वो है ड्राइंग्स। इसके बाद कहीं ना कहीं आपके पास Liabilities आ जाती है। Liabilities बोले तो जो भी पैसा आपने बाहर वालों का देना है, तो it is the amount that firm has to pay to outsiders. तो अगर मुझे कहीं घर वालों के पैसे देने हैं तो उसे हम इंटरनल लायबिलिटी कहते हैं। घर वालों के पैसे देने का मतलब जब मुझे मालिक के पैसे देने हैं, कहीं ना कहीं यहाँ पर जो मालिक है, कहीं ना कहीं ये जो आपकी फैक्ट्री है और ये अपना जो मालिक है, ये कहीं ना कहीं अलग-अलग यूनिट हैं। अलग-अलग यूनिट का मतलब क्या है कि मालिक ने मान लिया कि बिजनेस के अंदर capital लगाई है, लेकिन, लेकिन मालिक जो है कहीं ना कहीं हम बिजनेस कंसेप्ट को यूज़ करते हैं। एक कंसेप्ट आप आगे पढ़ोगे, मैं आपको वीडियोस में पढ़ाऊंगा, लेकिन अभी हम इसे शॉर्ट में समझते हैं। कभी भी मालिक और फर्म एक जैसी नहीं होती। क्या चाहे मालिक ने ही फर्म को श-, शुरू किया है, चाहे मालिक ने ही फर्म में सारे पैसे लगाए हैं, लेकिन हम जब भी रिकॉर्डिंग करते हैं, जब भी जर्नल बनाते हैं, तो हम फर्म के एंगल से बनाते हैं। तो कहीं ना कहीं फर्म मालिक को क्रेडिटर मानती है, यानी कि फर्म मानती है कि हमने मालिक से उधार ले रखा है, जब फर्म को बेच देंगे, बंद कर देंगे, मालिक के पैसे भी चुका देंगे। और एक्सटर्नल लायबिलिटी तो बिल्कुल क्लियर, जब बाहर वालों का पैसा देना है that is external liability. Long term liability और current लायबिलिटी। लॉन्ग टर्म का मतलब लंबे समय के लिए, जब उधार मैंने ले रखी है एक साल से ज़्यादा के लिए, जब मैंने किसी के पैसे वापस करने हैं एक साल से बाद, एक साल के बाद मैंने किसी को पैसे वापस देने हैं, that is called long term liability, long term उधार, इसी को हम नॉन current लायबिलिटी भी कहते हैं। current लायबिलिटी बोले तो जब मैंने उधार कहीं ना कहीं एक साल से कम टाइम period के लिए लेने हैं, सपोज करो मुझे किसी को एक महीने बाद पैसे वापस देने हैं, तब ये आपका बन जाता है current लायबिलिटी। अगर मैंने बैंक से छः साल के लिए पैसे लिए तो नॉन current, और अगर मैंने बैंक से छः महीने के लिए पैसे लिए उधार पर, तब ये आपका बन जाएगा current लायबिलिटी। Assets मैंने आपको बिजनेस में कहा ही, Assets क्या होंगी, Assets कहीं ना कहीं आपकी प्रॉपर्टी है, संपत्ति है बिजनेस की। तो देखो डेफिनेशन में भी लिखा है anything which is in the possession और प्रॉपर्टी ऑफ अ बिजनेस, जो चीज़ें आपके बिजनेस के प्रोफेशन में है, प्रॉपर्टी है, वो कहीं ना कहीं आपकी बिजनेस में हेल्प करती है, बेनिफिट कमाने में मदद करती है, that is called assets. Okay, तो फिर Assets भी वही नॉन current, जो लंबे समय तक बेनिफिट देती रहे, जो एक साल से ज़्यादा तक रिपीटेड यूज होती रहे, जो आपने खरीदी है और तीन चार साल तक आपके साथ रहे, वो है आपकी Assets, नॉन current Assets. तो नॉन current Assets कहीं ना कहीं हेल्ड फॉर कंटिन्यूस यूज, बार बार यूज होती रहेगी, लेकिन हमने इसे आगे बेचने के लिए नहीं खरीदा, नॉट मींट फॉर रीसेल, कहीं ना कहीं motor vehicle, furniture, building, plant और मशीनरी। इसके बाद आपके पास आ जाता है टेंजिबल Assets और इनटेंजिबल Assets. टेंजिबल Assets का मतलब क्या हुआ? टेंजिबल Assets का मतलब हुआ कि जिस Assets को मैं टच कर सकता हूं, टी से टेंजिबल और टी से टच। तो जैसे फर्नीचर को मैं टच कर सकता हूं, देख सकता हूं, that is called tangible assets. Intangible asset जिसे मैं टच नहीं कर सकता, तो कहीं ना कहीं वो Assets जिसको मैं सिर्फ फील कर सकता हूं, यानी जिसे मैं देख नहीं सकता, तो ये है आपका इनटेंजिबल। जैसे आपकी होगी गुडविल, कंप्यूटर्स, सॉफ्टवेयर्स जो हैं, ट्रेडमार्क्स जो हैं, गुडविल जो है, इन सब चीज़ों को मैं फील कर सकता हूं, मैं देख नहीं सकता। current एसेट मैंने कहा ही था कि आपको शॉर्ट टर्म के लिए जो Assets होंगी, रॉ मटेरियल कहीं ना कहीं एक दो महीने आपके पास रहेगा, उसके बाद उसका फिनिश गुड्स बन जाएगा, बिक जाएगा, कैश आ जाएगा। तो current एसेट जो एक साल के अंदर अंदर कैश में कन्वर्ट हो जाए, that is called current assets. Fictitious assets नाम से ही पता लग रहा है, नॉमिनल एसेट सिर्फ नाम की Assets हैं, इनसे कोई बेनिफिट ड्राइव नहीं हो रहा, ये कैश में रियलाइज नहीं हो रही, ये सिर्फ आपकी बैलेंस शीट की एसेट साइड में जगह घेर रही है और कुछ नहीं हो रहा, that is called fictitious Assets. उसके बाद capital रिसिप्ट और अभी एक्सपेंडिचर, ये आपको ज़रूरत नहीं है समझने की, ये पूरा का पूरा चैप्टर मैं आपको ना मतलब आगे करवाऊंगा। उसके बाद आपको समझना है गुड्स। गुड्स का मतलब होता है कहीं ना कहीं जो सामान मैं खरीदता हूँ, जिसमें मेरा बिजनेस डील करता है, अगर वो मैं सामान खरीदता और बेचता हूँ तो उसके लिए मैं वर्ड यूज़ करता हूँ गुड्स। मेरी गारमेंट इंडस्ट्री है, मेरा कपड़े का बिजनेस है, तो कपड़ा खरीदना और कपड़ा बेचना दैट इज़ माई गुड्स। लेकिन अगर मैं फर्नीचर खरीद लेता हूँ, ये मेरे बिजनेस से रिलेट नहीं करता, और अगर बिजनेस से रिलेट नहीं करता तो मैं इसे गुड्स की कैटेगरी में नहीं रखता, मैं इसे अलग से नाम दूंगा, फर्नीचर नाम दूंगा, लेकिन गुड्स में नहीं आएगा। तो गुड्स में भी raw material, work in progress और finish. In Accounting terms when goods are purchase, जब भी मैं गुड्स को खरीदता हूं तो उसे टर्म परचेजेस देता हूं, और जब भी मैं गुड्स को बेचता हूं तो कहीं ना कहीं मैं उसे सेल टर्म्स देता हूं। और अगर कुछ सामान मेरे पास बिना बिका हुआ रह जाता है, गोदाम में बच जाता है, तब मैं उसे स्टॉक कहता हूं। परचेज, सामान खरीदा है, क्यों खरीदा है बिजनेस ने? आगे बेचने के लिए, तो goods are bought for resale, that is called purchase. Purchase return क्या होगा? सप्लायर से मैंने माल खरीदा था, मुझे पसंद नहीं आया, मैंने ब्लू कलर मंगाया था, भाई ने पिंक कलर भेज दिया, वापस कर देंगे। तो सिंपल सा लॉजिक है, जब मैं किसी सामान को सप्लायर को वापस कर देता हूं तब वो आपका बन जाता है परचेज रिटर्न। सीधी भाषा में खरीदा हुआ सामान जब मैं वापस कर रहा हूं, that is called purchase return. When purchase goods are return back to supplier due to any reason, कोई भी reason हो सकता है, कोई भी डिफेक्ट, कोई भी समस्या हो सकती है, that is purchase return. Sales, जब मैं सामान किसको बेचता हूँ? कस्टमर को। तो कहीं ना कहीं जब मैं सामान कस्टमर को बेच देता हूँ, अपनी ओनरशिप को ट्रांसफ़र कर देता हूँ और उससे प्राइस पैसे ले लेता हूँ। आज सपोज इस पेन का मालिक मैं हूँ, कोई मुझे पैसे देगा और मैं उसको ये पेन दे दूंगा, तो मैं पहले मालिक था, अब मालिक कौन है जिसको मैंने ये पेन बेच दिया। तो कहीं ना कहीं ट्रांसफ़र ऑफ ओनरशिप हो रही है, मालिकाना हक ट्रांसफ़र हो रहा है, किसकी वजह से, किस वजह से? प्राइस की वजह से। तो जब मैं सामान बेच देता हूँ, जब मैं ओनरशिप ट्रांसफ़र कर देता हूँ और उससे पैसे ले लेता हूँ, तभी आपका बन जाता है सेल्स। उसके बाद सेल्स रिटर्न। सेल्स रिटर्न का मतलब जब कस्टमर मेरा सामान मुझे वापस कर जाता है तब मैं उसे कहता हूं sales return. Goods once sold to the customer when are return back by them due to any reason और defect, that is called sales return. अब इसके बाद हमने ना इन दो को दो नाम दे रखे हैं, देखो रिटर्न आउटवर्ड्स और रिटर्न इनवर्ड्स। ये कैसे याद रखूं? सपोज करो ये मेरी फैक्ट्री है, ओके, फैक्ट्री में सामान आ रहा है तो दैट इज परचेजेस, सामान खरीदूंगा तो आएगा, सेल करूंगा तो सामान जाएगा। ऐसे ही परचेज रिटर्न, देखो ध्यान से, परचेज में सामान आ रहा था तो परचेज में स-, रिटर्न में सामान जाएगा। बात समझ में आई? मैं दोबारा से आपको एक चीज़ दिखा देता हूँ, ध्यान से देख लो। मैं परचेज परचेज को बना देता हूँ, अपनी फैक्ट्री है, मैं सामान खरीद रहा हूँ तो परचेज फैक्ट्री में सामान आ रहा है, और अगर मैं सप्लायर को वापस करूँगा तो परचेज रिटर्न, फैक्ट्री से सामान बाहर जा रहा है और बाहर जा रहा है तभी मैं इसे वर्ड यूज़ कर रहा हूँ रिटर्न आउटवर्ड्स। क्लियर है मेरी बात? ऐसे ही सेल्स, फैक्ट्री, फैक्ट्री है, सामान सॉरी सामान सेल कर रहा हूँ तो कहीं ना कहीं सामान बाहर जा रहा है और कस्टमर मेरा सामान वापस मुझे कर गया तो फैक्ट्री में सामान वापस आ जाएगा, तो हम इसे रिटर्न, सेल्स रिटर्न भी कह सकते हैं और रिटर्न इनवर्ड्स, फैक्ट्री में सामान आ रहा है तो हम इसे रिटर्न इनवर्ड्स भी कह सकते हैं। उसके बाद स्टॉक की डेफिनेशन हमने पढ़ी ली। स्टॉक का मतलब वो सामान जो हमारे पास अनसोल्ड, बिना बिका हुआ रह जाता है। तो अगर साल के पहले दिन स्टॉक बचा हुआ है तो वो है आपका ओपनिंग स्टॉक, साल के आखिरी दिन बचा हुआ है तो वो है आपका क्लोजिंग स्टॉक। देखिए, मैं अकाउंटिंग इक्वेशन चैप्टर कराने के लिए जो बेसिक टर्म्स है वो आपको स्पीड से कराने की कोशिश कर रहा हूँ ताकि आपको कोई दिक्कत ना आए। जितनी मैक्सिमम पॉसिबल टर्म्स जरूरी होंगी वो मैं आपको सारी टर्म्स करा दूंगा। ओके है। इसके बाद Revenue, कहीं ना कहीं जब मैं सामान बेचता हूँ, आर से Revenue, आर से रिसिप्ट, तो यानी कि कहीं ना कहीं जब मैं सामान बेचता हूं तो बेचने से जो पैसा मेरे पास आता है that is called Revenue. These are the amount received by selling of goods and services. Expense कहीं ना कहीं अपना कॉस्ट होता है, कोई ना कोई खर्चा होता है, सामान बनाने पर जो खर्चा लगता है दैट इज माई कॉस्ट। तो the cost which incurs for producing goods and services that is called expense. और जब मैं कितने पैसे आए और कितने पैसे खर्च हुए उसको माइनस कर देता हूँ तब वो आपकी बन जाती है इनकम, यानी मैंने कितने पैसे कमाए। तो जब मैं Revenue को Expense से माइनस कर देता हूँ तब आपके पास इनकम आ जाती है। Revenue ज़्यादा है, खर्चे कम है तो Profit होगा, और Revenue कम है और खर्चे ज़्यादा है तो लॉस होगा। क्लियर है? When expenses are incurred more than the Revenue, then loss occurs. Profit कहीं ना कहीं हम यूज़ करते हैं, जितना भी हम बिजनेस एक्टिविटीज़ कर रहे हैं उन सब में होने वाले खर्चे और Revenue को देखते हैं। तो जब टोटल Revenue ज़्यादा होते हैं टोटल एक्सपेंसेस से, तो कहीं ना कहीं हम यूज़ करते हैं वर्ड Profit. गेन अचानक से, सडन गेन को याद रखना, सडन लॉटरी लग गई, घर के बाहर निकला दो हज़ार रुपये का नोट पड़ा पा गया, इसके लिए कोई मेहनत करी क्या? नहीं। तो अगर जब मेहनत नहीं करी तो हम उसे वर्ड देते हैं गेन, और मेहनत से जो Profit मैं कमाता हूँ उसे हम कहते हैं Profit. तो कहीं ना कहीं एनी विंडफॉल गेन, विंडफॉल मतलब अचानक से हुआ गेन, कोई monetary benefit which is incidental to the business, incidental to the business का मतलब अचानक से हुआ, तो कहीं ना कहीं ये आपके लिए क्या है, <clears throat> गेन। इसके बाद Debtors, ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि जब भी आप Accounting इक्वेशन या नया चैप्टर या जर्नल करोगे तो आपको ये पता होना चाहिए। Debtors का मतलब है जब मैं किसी बंदे को उधार पर सामान दे देता हूं, जब मैं किसी बंदे को, ये देखो मैं यहाँ पर सामान बेच रहा था और जब मैं ये सामान किसी को उधार पर दे देता हूँ, उस बंदे ने मेरे पैसे देने हैं, तब वो बन जाता है डेटर। तो लिखता है the firm, person, the organisation who takes goods and services on credit from the business. ये वो भाई, ये वो बंदा, ये वो इंस्टीट्यूट है जिसने हमसे उधार पर सामान खरीदा है और इसने अभी हमें पैसे देना बाकी है। तो the payment has not been received from them, that is called debtors. They still owe some amount to business. ये कहीं ना कहीं बिजनेस को कुछ पैसे देना बाकी है, और अगर देना बाकी है तो ये मेरी एसेट है, यानी मैंने इस भाई से पैसे लेने हैं तो ये मेरी एसेट है, अगर देने होते तो क्या होती, Liability. ठीक है, बिल्स रिसीवेबल, कहीं ना कहीं वो डेटर जो है मुझे बिल रिटर्न में लिख कर दे देता है, तब वो बन जाता है बिल्स रिसीवेबल। तो a bills of exchange become bills receivable who draw is and get it back after the acceptance of drawee. तो कहीं ना कहीं जब हम एक सिंपल सा बिल मैं सामने वाले को देता हूँ, वो उसे एक्सेप्ट कर लेता है और वो मुझे वापस दे देता है, तो वो मेरे लिए बिल रिसीवेबल है। कहीं ना कहीं मैंने उस भाई से पैसे लेने हैं। तो बेसिकली ये डेटर का थोड़ा सा बड़ा वर्जन है। यहाँ पर डेटर जो है वो बिल लिख कर दे जाता है तो वो बन जाता है बिल रिसीवेबल। Creditor, दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट, Creditor का मतलब है हम लोग, हमने सप्लायर से सामान खरीदा है उधार पर। तो लिख रहा है when the term creditor represent person और firm from whose goods and services has been purchased. Basically ये सप्लायर की बात कर रहा है, सप्लायर से हमने सामान खरीदा है उधार पर और सप्लायर के कुछ पैसे देना अभी बाकी है, सप्लायर के पैसे देना बाकी है, इसका मतलब ये मेरी Liability है और कहीं ना कहीं Liability है तो Liability कॉलम में आएगा। तो लिखता है Procured on credit, payment has not been made to them, और अभी इनकी पेमेंट नहीं हुई तो ये आपका बन गया क्रेडिटर। फिर बिल्स पेबल, अभी रिसीवेबल था तो पैसे लेने थे, इस भाई के पैसे देने हैं तो क्या बनेगा, बिल्स पेबल। तो अगर ये बिल मुझे देगा मैं उसे एक्सेप्ट करूंगा और कहीं ना कहीं से वापस करूंगा तो वो बन जाएगा बिल्स पेबल। क्लियर है मेरी बात? इसके बाद अपना भाई आ जाता है इंसॉल्वेंट। इंसॉल्वेंट का मतलब अपनी भाषा में लिख लो दिवालिया, जो Liabilities पे नहीं कर सकता, जिसके पास इतना पैसा है ही नहीं कि वो अपनी Liabilities को पे कर सके। बैड डेब्ट्स, डेब्ट्स अभी Debtors थे ना, Debtors में हमने उधार का माल बेचा था, उन लोगों से पैसे देने थे, लेकिन अब बैड डेब्ट्स हो गए, वो उधार का पैसा डूब गया, बंदे का दिवाला निकल गया, उसके पास हमारी उधारी खड़ी थी और वो पैसा डूब गया, तब वो क्या बनेगा, बैड डेब्ट्स। वाउचर कहीं ना कहीं बिल्स होते हैं जिसके बेसिस पर हम कोई एंट्री करते हैं। डेबिट और credit एक अकाउंट की दोनों साइड होती है, लेफ्ट साइड जो होती है वो डेबिट है और राइट साइड जो है वो credit है। डेबिट को हम शॉर्ट फॉर्म देते हैं डीआर और credit को हम शॉर्ट फॉर्म देते हैं सीआर। डिस्काउंट कहीं ना कहीं आप जब पैसे कम देते हो या छूट मिल जाती है आपको तो वो है डिस्काउंट। इसके बाद जीएसटी बोले तो टैक्स। सॉल्वेंट मतलब क्या होगा, सॉल्वेंट कहीं ना कहीं वो बंदा जो अपनी Liabilities को इजीली पे कर सकता है, यानी कि इसके पास इतनी Assets हैं कि वो आसानी से अपनी Liabilities को पे कर सकता है। इंसॉल्वेंट कौन सा बंदा था? इंसॉल्वेंट वो बंदा था जिसकी लायबिलिटी ज़्यादा हो गई, Assets कम हो गई, देनदारी ज़्यादा है, Assets कम है, तो कहीं ना कहीं वो सारे खर्चे पे नहीं कर पा रहा, इसलिए वो दिवालिया उसका निकल गया। स्टोर कहीं ना कहीं वो सामान जो मैं बेचने के लिए नहीं रखता, स्टोर रूम को आप इससे कनेक्ट कर सकते हो। स्टोर रूम में वो सामान रखता हूँ जो मुझे आगे बेचना नहीं है। टर्नओवर कहीं ना कहीं लेन देन, जितना सेल कर रहा हूँ, जितना मैं माल घुमा रहा हूँ, वो है आपका टर्नओवर। लाइव स्टॉक, जिंदा स्टॉक, अगर मैं सपोज करो पोल्ट्री फार्म गया हूँ या आ, से दूध की डेयरी में गया हूँ, तो जो उनकी वो भैंस होती है या पोल्ट्री फार्म में जो मुर्गी होती है वो उनकी एसेट है, कहीं ना कहीं वो उनको पैसा कमा कर दे रही है। तो ये है आपका domestic animal, cattle, horses are known as live stock. Clear? उसके बाद आपको कोई और इंपॉर्टेंट चीज़ समझने की ज़रूरत नहीं है। बेसिकली इन्वेंट्री और स्टॉक एक वर्ड और समझ लेते हैं। इन्वेंट्री और स्टॉक कुछ नहीं है, जैसे मैंने स्टॉक वर्ड यूज़ किया था बिना बिका हुआ माल, तो कहीं ना कहीं मैन्युफैक्चरिंग कंपनी के लिए, मैन्युफैक्चरिंग कंपनी कौन सी होगी जो रॉ मटेरियल खरीदेगी और कहीं ना कहीं फिनिश गुड्स बनाएगी। तो इसके पास जो सामान बच जाता है वो अलग-अलग कैटेगरी का बचता है। अलग-अलग कैटेगरी बोले तो कहीं ना कहीं इन भाइयों के पास कच्चा माल भी बच जाता है, कुछ जिसके ऊपर काम किया हुआ है वर्क इन प्रोग्रेस वाला भी, फिनिश गुड्स भी, और कुछ ऐसा सामान जो बना बनाया सामान खरीदा था आगे बेचने के लिए। तो मैन्युफैक्चरिंग कंपनी के पास तो ये चारों चीज़ें बचती है। और अगर ट्रेडिंग कंपनी होती होलसेलर, प्रोड्यूसर से बना बनाया सामान खरीदता है और आगे बेचता है। तो कहीं ना कहीं स्टॉक वर्ड जो यूज़ कर रहे हैं हम वो ट्रेडिंग के लिए यूज़ कर रहे हैं, और इन्वेंट्री वाला जो वर्ड यूज़ कर रहे हैं हम वो किसके लिए यूज़ कर रहे हैं, वो हम यूज़ कर रहे हैं मैन्युफैक्चरिंग के लिए, क्योंकि मैन्युफैक्चरिंग में आपको कई तरीके की प्रोडक्ट गोदाम में रखे हुए मिलेंगे। क्लियर है मेरी बात, और कोई फ़र्क नहीं है। डन मेरी बात, यहाँ तक हम करेंगे। इसके बाद मैं आपको अकाउंटिंग इक्वेशन कराऊंगा। अकाउंटिंग इक्वेशन का चैप्टर करने से पहले आपको कई सारी टर्म्स बिल्कुल टिप्स पर होनी चाहिए, वो मैं बता रहा हूँ कौन-कौन सी है। सबसे पहले आपको capital समझ में आनी चाहिए, फिर आपको Assets समझ में आनी चाहिए, उसके बाद आपको Liabilities समझ में आनी चाहिए, उसके बाद आपको गुड्स का मतलब समझ में आना चाहिए, उसके बाद आपको Debtors बिल्कुल क्लियर होने चाहिए, उसके बाद Creditors आपको बिल्कुल टिप्स पे होने चाहिए, और कहीं ना कहीं आपको बिल्स रिसीवेबल और बिल्स पेबल भी आपको समझ में आने चाहिए। इतनी टर्म्स तो आपको कहीं ना कहीं क्लियर करनी ही पड़ेंगी अगर आपको आगे next practical chapter that is accounting equation करना है तो। ठीक है, नेक्स्ट चैप्टर में मिलते हैं बच्चों। कोशिश रहेगी जल्दी से जल्दी मैं उस चीज़ को अपलोड कर दूं। अगर अभी भी आपको कोई टर्म्स ऐसी है जो समझना बाकी है या जो मैं कवर नहीं कर पाया, आपको किसी भी टर्म में डाउट हो तो मुझे मैसेज ज़रूर कर देना। आप चाहो तो टेलीग्राम पर भी मुझसे जुड़ सकते हो ताकि मैं आपकी क्लासेस ले सकूं। हो सका तो मैं आपकी कोई एक आधी जो डाउट सेशन है वो लाइव भी ले सकता हूँ। Thank you.